नमस्ते दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे RBSE class twelfth Hindi अनिवार्य का टॉपिक भाषा, व्याकरण एवं लिपि का परिचय। कोविड 19 की वजह से सिलेबस रिड्यूस के बाद जो पाठ्यक्रम बचा है, उसमें हिंदी अनिवार्य में 16 मार्क्स की जो हिंदी व्याकरण आएगी, उसमें से दो अंक का ये टॉपिक है, टू मार्क्स का ये टॉपिक है। तो ट्वेल्थ के विद्यार्थियों के साथ साथ जो कंपटीशन एग्ज़ाम देने वाले विद्यार्थी हैं, उनके लिए भी ये महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस टॉपिक को डिटेल में पढ़ने के बाद लास्ट में हम इसके क्वेश्चन आंसर्स भी करेंगे। तो टॉपिक का नाम है भाषा, व्याकरण एवं लिपि का परिचय। ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए टॉपिक है। RBSE CBSE board exam 2021 के लिए ये महत्वपूर्ण टॉपिक है। आइए हम इस पे बात करते हैं। सबसे पहले भाषा। भाषा समाज में रहने के कारण मनुष्यों को, लोगों को आपस में एक दूसरे को अपनी बातों को समझाने के लिए, अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए किसी माध्यम की ज़रूरत होती है, वो माध्यम भाषा कहलाता है, लैंग्वेज कहलाता है। मौखिक अभिव्यक्ति के लिए मनुष्य जिस साधन का उपयोग करता है उसे हम भाषा कहते हैं। भाषा शब्द की व्युत्पत्ति, भाषा जो शब्द है वो संस्कृत की भाष धातु से बना है भाषा, और भाष धातु का अर्थ है व्यक्त वाणी, यानी जो व्यक्त की जाती है वाणी वो भाष कहलाता है, और इसी से भाषा शब्द की व्युत्पत्ति हुई है। तो भाषा की हम परिभाषा इस रूप में कह सकते हैं कि व्यक्त वाणी के रूप में जिसकी अभिव्यक्ति की जाती है उसे हम भाषा कहते हैं।
भाषा भावाभिव्यक्ति का एक साधन भी है, अपने भाव को अभिव्यक्त करने का एक साधन भी है। साथ ही कई बार मुख मुद्राएँ, मुख विकार या संकेतों के द्वारा भी एक गुप्त भाषा बोली जाती है जिसे सामने वाला समझ सकता है। जैसे पशु पक्षियों की बोली होती है या इशारों में बात करना, सांकेतिक भाषा के द्वारा बात करना, ये भी एक प्रकार की भाषा ही है। तो दोस्तों, भाषा के दो रूप होते हैं, एक मौखिक भाषा, दूसरी लिखित भाषा। मौखिक भाषा साधारणतया बोलचाल की भाषा को हम मौखिक भाषा कहते हैं। लिखित भाषा जब उच्चारित ध्वनि संकेतों को निश्चित चिन्हों के द्वारा या किसी लिपि में लिखकर अंकित किया जाता है, उस भाषा को लिखित भाषा कहते हैं। मौखिक भाषा की कोई लिपि नहीं होती है, यानी उसे लिखा जाए ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन लिखित भाषा को लिखा जाना आवश्यक है, उसकी एक लिपि निश्चित होती है। तो मौखिक और लिखित भाषा में जो सामान्य अंतर क्या होता है, इस पे हम बात कर रहे हैं। मौखिक रूप से जब व्यक्ति बात करता है, बोलता है, तो छोटे-छोटे वाक्यों का उपयोग करता है, जबकि लिखित भाषा में बहुत बड़े-बड़े वाक्य होते हैं। जैसे कादम्बरी जो ग्रंथ है, इसमें एक-एक पृष्ठ का एक-एक वाक्य है। मौखिक भाषा में ये संभव नहीं होता है। मौखिक भाषा स्वाभाविक होती है, स्वभाव से जो बोला जाता है वो मौखिक भाषा में बोला जाता है, जबकि लिखित भाषा कृत्रिम होती है। मौखिक भाषा पर स्थानीय बोलियों का प्रभाव रहता है, जबकि लिखित भाषा में नहीं रहता है। मौखिक भाषा में कुछ भी बोला जा सकता है, लेकिन लिखित भाषा में लेखक सतर्क होकर सोच विचार करके लिखता है। मौखिक भाषा परिवर्तनशील होती है, जबकि लिखित भाषा स्थिर होती है। मौखिक भाषा में सदैव ताजगी रहती है, जबकि लिखित भाषा रूढ़ और प्राचीनता से युक्त होती है। फिर है मूल भाषा। भाषाओं के मूल में भी एक भाषा रही होगी, अभी हमें उसका ज्ञान नहीं है, लेकिन जितनी भी भाषाएँ हैं वो उनकी कोई न कोई एक मूल भाषा है जहाँ से वो भाषा निकली है। आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं की मूल भाषा है भारोपीय परिवार। विभाषा, प्रांतीय या उपप्रांतीय आधार पर वर्गीकृत होने पर भाषाओं को विभाषा कहा जाता है। यानी पर्टिकुलर किसी प्रांत के आधार पर, जैसे गुजराती भाषा, पंजाबी भाषा, ये विभाषा कहलाती है। बोली। किसी भी एक राज्य या प्रांत स्तर पर शासन कार्य के लिए प्रयुक्त नहीं होने वाली मंडल स्तरीय या जिला स्तरीय या पर्टिकुलर क्षेत्र में जो भाषा बोली जाती है उसे बोली कहा जाता है। जैसे मगही, भोजपुरी, मालवी, मेवाड़ी, ढूंढाड़ी, ये बोलियाँ हैं। उपबोली, प्रत्येक व्यक्ति की भाषा में दूसरे व्यक्ति की भाषा से कुछ अंतर होता है। व्यक्तिगत बोली ही सामूहिक रूप से प्रयुक्त होने पर उपबोली बनती है। उससे बोली और विभाषा की सृष्टि होती है। भाषा की इकाइयाँ निम्नानुसार है। भाषा की इकाइयों में पहला है ध्वनि। ध्वनि यानी हमारे मुंह से जो भी स्वतंत्र आवाज निकलती है वो ध्वनि कहलाती है। और मौखिक भाषा में सिर्फ ध्वनियों का ही प्रयोग होता है। भाषा की दूसरी इकाई है वर्ण। वर्ण ध्वनि के रूप में ही वक्ता यानी बोलने वाले के मुख से उच्चारण होता है। भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण। वर्ण के और टुकड़े नहीं किए किए जा सकते हैं, वर्ण को और विभाजित नहीं किया जा सकता है। भाषा की तीसरी इकाई है शब्द, यानी वर्णों के सार्थक समूह को हम शब्द कहते हैं। वर्ण जैसे क, म, ल, तीन वर्ण मिल गए, एक सार्थक शब्द बन गया कमल, तो ये एक शब्द कहलाएगा। पद, किसी भी वाक्य में प्रयुक्त शब्द के व्यावहारिक रूप या विभक्ति युक्त शब्द को पद कहा जाता है। उदाहरण दे रखा है इसमें देखिए, जैसे राम ने रावण को बाण से मारा, इस वाक्य में राम ने एक पद है, रावण को, केवल रावण तो एक शब्द है, रावण को विभक्ति भी साथ आ गई तो ये एक पद बन गया है। बाण से ये एक पद है।
फिर है वाक्य। शब्दों के मेल से जब एक पूर्ण विचार प्रकट होता है तो वह शब्द समूह एक वाक्य कहलाता है। यानी कुछ शब्दों का एक सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। जैसे वह पुस्तक पढ़ रहा है, मैं उदयपुर जाऊंगा, एक सार्थक। भाषा के विभिन्न अंगों, वर्ण, शब्द, पद, वाक्य आदि में कुछ निश्चित और नियमबद्ध संबंध होते हैं। ये भाषा के अंग हैं। भाषा के अंगों में वर्ण, शब्द, पद, वाक्य। किसी वर्ण का उच्चारण स्थान, उसकी प्रकृति, शब्द भंडार, उत्पत्ति, संधि, पदों का निर्माण, वाक्य निर्माण, वाक्य विश्लेषण आदि का अध्ययन जिस पुस्तक से, जिस ग्रंथ से किया जाता है, उसे हम व्याकरण कहते हैं, ग्रामर कहते हैं। यानी भाषा को शुद्ध रूप में बनाए रखने के लिए तथा उसका एक मानक रूप, एक स्टैंडर्ड फॉर्म निर्धारित करने के लिए कुछ नियमों की आवश्यकता होती है। हर एक भाषा में उस भाषा के शुद्ध रूप को बनाए रखने के लिए कुछ नियमों की आवश्यकता होती है। इन नियमों को योजनाबद्ध रूप से लिखा जाता है, वह व्याकरण कहलाता है, ग्रामर कहलाता है। अब व्याकरण की परिभाषा, व्याकरण का शाब्दिक अर्थ है विश्लेषण करना, एनालिसिस करना। यानी व्याकरण भाषा का विश्लेषण करने का काम करती है। व्याकरण जो है वो किसी भी भाषा को विश्लेषण कर उसकी रचना को स्पष्ट करता है। व्याकरण की परिभाषा को हम इस तरह और समझ सकते हैं। व्याकरण वह शास्त्र है जो हमें किसी भी भाषा के शुद्ध रूप को लिखने और बोलने के नियमों का ज्ञान कराता है। यानी कोई भी ऐसा शास्त्र जो हमें किसी भाषा के शुद्ध रूप को लिखने या बोलने के नियमों के बारे में जानकारी देता है, ज्ञान कराता है, उसे हम व्याकरण कहते हैं। अब आगे देखिए आप व्याकरण के अंग।
व्याकरण के अंग में वर्ण विचार, शब्द विचार, पद विचार और वाक्य विचार, ये चार प्रमुख व्याकरण के अंग हैं। वर्ण विचार में आकार, उच्चारण, वर्गीकरण और उनके मेल से शब्द निर्माण की जो प्रक्रिया है, ये बताई गई है। शब्द विचार में शब्दों के भेद, शब्दों की उत्पत्ति, रचना, इनके बारे में बताया गया है। पद विचार में पद निर्माण कैसे होता है, पद के अलग अलग रूप क्या हैं, ये पद विचार में आता है। और वाक्य विचार में वाक्यों के भेद, वाक्यों का विश्लेषण, संश्लेषण, वाक्यों की रचना, वाक्य के अवयव और वाक्य निर्माण प्रक्रिया क्या है, ये वाक्य विचार में पढ़ा जाता है। तो दोस्तों, व्याकरण के चार प्रमुख अंग हैं, वर्ण विचार, शब्द विचार, पद विचार और वाक्य विचार। यानी भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण। वर्ण से मिलकर के शब्द बनता है, शब्द मिलकर के पद बनता है और पद मिलकर के पूरा वाक्य बनता है। अब देखिए लिपि। अब हम बात करते हैं लिपि के बारे में। जब किसी भाषा को लिखित रूप की आवश्यकता पड़ी तो जो मौखिक ध्वनियाँ हैं जो बोली जाती है, उनको अंकित करने के लिए कुछ चिन्ह बना दिए। ये चिन्ह लिपि कहलाए। जैसे मैं मैं को कैसे लिखा जाए तो एक चिन्ह बना दिया, मैं ऐसे लिखा जाएगा, तो वो एक लिपि हो गई। कै कै को किस तरह लिखा जाता है? का, यानी कै के साथ आ को जोड़ रखा है, आ की मात्रा लगा रखी है, तो ये लिपि कहलाती है। यानी किसी भी भाषा को लिखित रूप में लिखने के लिए जो मौखिक ध्वनियों के कुछ चिन्ह बनाए जाते हैं, वो चिन्ह उस भाषा की लिपि कहलाते हैं। लिपि की परिभाषा देखिए, लिखित ध्वनि संकेतों को लिपि कहते हैं। छोटी सी परिभाषा लिपि की, लिखित ध्वनि संकेत, यानी जो हम उच्चारण करते हैं, मुंह से बोलते हैं, उसके लिखित में उन, उस ध्वनि के, जो हमारे मुंह से ध्वनि बोली जा रही है, उसके लिखित में क्या सिंबल हैं, क्या संकेत हैं। जैसे कल, क्या ऐसे लिखेंगे, ल ऐसे लिखेंगे, तो कल एक लिपि हो गई।
तो लिखित ध्वनि संकेतों को लिपि कहते हैं। प्रत्येक भाषा की अपनी लिपि होती है, जैसे हिंदी देवनागरी लिपि, अंग्रेजी की रोमन लिपि, उर्दू की फारसी लिपि, पंजाबी भाषा की जो लिपि है वो गुरुमुखी लिपि, और भी अलग अलग भाषाओं की अपनी अलग लिपियां हैं जिनमें उनको लिखा जाता है, जिनसे वो लिखित भाषा बनती है। हिंदी भाषा की जो लिपि है उसका नाम है देवनागरी लिपि। हिंदी जो हम लिखते हैं वो ए, आ, ई, ई, क, ख, ग, ये संकेत देवनागरी लिपि कहलाती है। देवनागरी लिपि का प्रयोग हिंदी में किया जाता है, मराठी भाषा में भी किया जाता है, नेपाली में किया जाता है, कोंकणी, संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश आदि भाषाओं में, इन सभी भाषाओं में देवनागरी लिपि का ही प्रयोग किया जाता है। भारत की दो प्राचीन लिपियां ब्राह्मी लिपि और खरोष्ठी लिपि, ये बहुत पुराने ज़माने की हमारे देश की लिपियां हैं। इनमें से ब्राह्मी लिपि से ही देवनागरी लिपि का विकास हुआ, जो अभी वर्तमान में हम उपयोग में कर रहे हैं। अब देखिए, आपके एग्जाम में ये प्रश्न भी पूछा जाता है, एक तो हिंदी भाषा की लिपि क्या है, देवनागरी लिपि। इस देवनागरी लिपि की प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो प्रमुख विशेषताएं देवनागरी लिपि की, यह बाईं से दाईं ओर लिखी जाती है। जैसे उर्दू की फारसी लिपि है वो दाएं से बाईं ओर लिखी जाती है। तो देवनागरी लिपि की पहली विशेषता बाईं से दाईं ओर लिखी जाती है। जो उच्चारण है उसी के अनुरूप लिखी जाती है, यानी जो उच्चारण किया जा रहा, बोला जा रहा है, वो ही लिखा जा रहा है। अंग्रेजी में ऐसा नहीं होता है, इस देवनागरी लिपि में, हिंदी में ऐसा है, जो उच्चारण है वो ही लिखा जा रहा है। संपूर्ण लिपि समूह स्वर और व्यंजन में विभक्त है, यानी हिंदी की देवनागरी जो लिपि है वो दो भागों में विभक्त है, स्वर है बाकी व्यंजन है। एक वर्ग के वर्णों का उच्चारण एक स्थान से होता है। इसकी ध्वनियों में संसार की किसी भी भाषा का उच्चारण किया जा सकता है। शिरोरेखा का प्रयोग होता है, ऊपर रेखा लगती है। उच्चारित वर्ण ही लिखे जाते हैं। अनुनासिक और अनुस्वार ध्वनियों के लिए अलग-अलग चिन्ह हैं।
इसमें स्वरों के लिए मात्राओं की निश्चित व्यवस्था है। मात्राओं का प्रयोग व्यंजनों और स्वरों के संयोग के समय होता है। अक्षरों में सुडौलता है, वर्ण गोलाइयों से युक्त है, वर्णों की स्पष्टता है। यह रोमन लिपि की अपेक्षा कम स्थान घेरती है और वर्ण विभाजन में वैज्ञानिकता है। ये सारी विशेषताएँ देवनागरी लिपि, जो हिंदी भाषा की लिपि है, इसकी प्रमुख विशेषताएँ हैं। तो ये दोस्तों भाषा व्याकरण और लिपि का परिचय आपके पूरा पाठ हो गया। अब इसके कुछ क्वेश्चन आंसर्स पे हम बात करते हैं। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दे रखे हैं। विचारों को अभिव्यक्त करने का माध्यम है, इसका सही उत्तर है भाषा। भाषा से हम विचारों को अभिव्यक्त करते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए, मौखिक भाषा की विशेषता है, स्वाभाविक होती है, वाक्य छोटे छोटे होते हैं, परिवर्तनशील होती है, उपर्युक्त सभी। यानी ये तीनों ही विशेषताएँ मौखिक भाषा की है। तो इस दूसरे प्रश्न का सही उत्तर है चौथा, उपर्युक्त सभी। तीसरा क्वेश्चन देखिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। ये पढ़ा अभी ऊपर हमने, सबसे छोटी इकाई वर्ण। वर्ण मिलकर फिर बनते हैं शब्द, शब्द मिलकर के बनते हैं पद, और पद मिलकर के बनता है वाक्य। सबसे बड़ी इकाई वाक्य, सबसे छोटी इकाई वर्ण। भाषा के मौखिक रूप में प्रयोग होता है केवल ध्वनि का। व्याकरण की आवश्यकता रहती है, इसका जवाब भी उपर्युक्त सभी है। भाषा को शुद्ध रूप बनाए रखने के लिए, मानक रूप निर्धारित करने के लिए, अंगों का नियमबद्ध विवेचन के लिए। छठा प्रश्न देखिए, भाषा का शरीर शास्त्र है व्याकरण। सातवां, भाषा के चिन्हों को प्रकट करने का माध्यम है। भाषा के चिन्हों को प्रकट किसमें करते हैं? लिपि में। लिपि। विभक्ति युक्त शब्द कहलाता है विभक्ति युक्त। अपन ने पढ़ा ऊपर पद। ये और ये थे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। और क्वेश्चंस दे रख दे रखे हैं। भाषा की परिभाषा किसे लिखिए। व्यक्त वाणी के रूप में जिसकी अभिव्यक्ति की जाती है उसे भाषा कहते हैं। भाषा के कितने रूप होते हैं? दो रूप, लिखित और मौखिक। विभाषा किसे कहते हैं? प्रांतीय आधार पर बोलियों का वर्गीकरण जिससे भाषा का रूप निर्मित होता है, विभाषा कहलाती है। जैसे राजस्थानी, भोजपुरी, ये विभाषा है।
ध्वनि किसे कहते हैं? हमारे मुंह से निकलने वाली प्रत्येक स्वतंत्र आवाज ध्वनि कहलाती है। प्रतिभा ने पुस्तक खरीदी, इसमें प्रतिभा ने, इसके नीचे अंडरलाइन है, यहाँ इसमें आई नहीं है। तो आपको पूछा है प्रतिभा प्रतिभा ने क्या है? प्रतिभा ने, इसके साथ विभक्ति आ गई है, केवल प्रतिभा शब्द है, प्रतिभा ने ये एक पद है। हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? देवनागरी लिपि में। भाषा के शुद्ध और सार्थक स्वरूप का निर्धारण कौन करता है? व्याकरण। लिपि की परिभाषा, लिखित ध्वनि संकेतों को हम लिपि कहते हैं। देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली प्रमुख भाषाएं कौन सी है, उनके नाम लिखिए। संस्कृत भाषा, हिंदी, प्राकृत, मराठी, कोंकणी, नेपाली, ये भाषाएं देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। शब्द किसे कहते हैं? वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। व्याकरण की परिभाषा ये देखिए, ये ऊपर भी अपन ने पढ़ ली है। लिखित भाषा किसे कहते हैं? आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं किस परिवार से संबंध रखती है? ये और भी प्रश्न हैं। भारत की प्राचीन लिपियां कौन-कौन सी है? ब्राह्मी और खरोष्ठी। ये और देखिए प्रश्न, शब्द और पद में क्या अंतर है? वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं, जबकि वाक्य में प्रयुक्त शब्द के व्यवहारिक रूप यानी विभक्ति युक्त शब्द पद कहलाता है। वर्ण विचार, ये और जो लघु उत्तरात्मक प्रश्न हैं ये दे रखे हैं। इन सब का अपन ने ऊपर वैसे समझ लिया है, फिर भी आप देख सकते हो। मौखिक और लिखित भाषा की परिभाषा है, मौखिक लिखित भाषा में क्या अंतर है ये बता रखा है। ये चौथा प्रश्न देखिए, बोली, विभाषा और भाषा में प्रमुख अंतर पूछा है। भाषा की प्रमुख इकाइयों का परिचय दीजिए। भाषा की प्रमुख इकाइयाँ ध्वनि, वर्ण, शब्द, पद, वाक्य, ये अपन सब ऊपर पढ़ चुके हैं, वही यहाँ इसका जवाब है। निम्न वाक्यों में पद बताइए। रावण ने राम को राम ने रावण को मारा, सीता ने पुस्तक खरीदी।
इसमें पद बताने, पद अपन ने पढ़ा है, विभक्ति युक्त शब्द, सीता ने, पुस्तक, व्याकरण की आवश्यकता क्यों है, इसका जवाब देखिए। व्याकरण का महत्व, व्याकरण के प्रमुख अंगों का परिचय, ये अपन ने ऊपर पढ़ लिया है, फिर भी आप देख सकते हैं। निम्न भाषाओं की लिपि लिखिए। लिपि किसे कहते हैं, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, देवनागरी लिपि की चार विशेषताएं, ये सारे प्रश्न हैं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को ट्वेल्थ के जो भी विद्यार्थी हैं उनके साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि वो बोर्ड एग्ज़ाम 2021 की अच्छे से तैयारी कर सकें। आप मेरी इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।